जय माता दी, नमस्कार। आप सभी का मेरे चैनल में हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। आइए सुनते हैं सप्तशती पाठ का आठवां अध्याय और नौवां अध्याय, रक्तबीज वध। महर्षि मेघा ने कहा, चंड और मुंड नामक असुरों के मारे जाने से और बहुत सी सेना के नष्ट हो जाने से असुरों का राजा प्रतापी शंभु ने क्रोध युक्त होकर अपनी संपूर्ण सेना को युद्ध के लिए तैयार होने की आज्ञा दी। उसने कहा, अब उदयायुध नामक छियासी असुर सेनापति अपनी सेनाओं के साथ युद्ध के लिए जाएं और कंबु नामक चौरासी सेनापति भी युद्ध के लिए जाएं और कोटिवीर्य नामक पचास सेनापति और धर्मकुल के नौ सेनापति प्रस्थान करें। कालक, द्रौहद, मौर्य और कालकेय यह दैत्य भी मेरी आज्ञा से सज्जन युद्ध के लिए कूच करे। भयानक शासन करने वाले असुरों के स्वामी शुंभ का इस प्रकार आज्ञा देकर बहुत बड़ी सेना के साथ युद्ध के लिए चला। उसकी सेना को अपनी ओर आता देखकर चंडिका ने अपने धनुष की टंकोर से पृथ्वी और आकाश के बीच का भाग गुंजा दिया। हे राजन, इसके पश्चात देवी ने सिंह ने दौड़ा दहाड़ना आरंभ कर दिया और अंबिका के घंटे के शब्दों से उस ध्वनि को भी बढ़ा दिया। धनुष की टंकोर, शेर की दहाड़ और घंटे की शब्द से पृथ्वी और आकाश के बीच का भाग गूंज उठा। इस प्रकार ही देवी ने अपने मुख को भयानक कर लिया और ऐसे भयंकर शब्द को सुनकर राक्षसी सेना ने देवी तथा सिंह को चारों ओर से घेर लिया। हे राजन, उस समय दैत्यों के नाश करने के लिए और देवताओं के हित के लिए ब्रह्मा, शिव, कार्तिकेय, विष्णु तथा इंद्र आदि देवों की शक्तियां जो अत्यंत पराक्रम और बल से संपन्न थी, उन्हें शरीर से निकल कर उसी रूप में चंडिका देवी के पास गई। जिस देवता का जैसा रूप था वैसे आभूषण थे और जैसा वाहन था वैसा ही रूप आभूषण और वाहन लेकर उन देवताओं की शक्तियां दैत्यों से युद्ध करने के लिए आई। हंस युक्त विमान में बैठकर और रुद्राक्ष की माला तथा कमंडल धारण कर ब्रह्मा जी की शक्ति आदि वृषभ पर सवार होकर हाथ में त्रिशूल लेकर महानाग का कंकन पहनकर चंद्र रेखा से भूषित होकर भगवान शंकर के सती महेश्वरी आई और मोर पर आरूढ़ होकर हाथ में शक्ति लिए दैत्यों से युद्ध करने के लिए कार्तिकेय जी की शक्ति रूप का धारण करके आई। भगवान विष्णु की शक्ति गरुड़ पर सवार होकर शंख, चक्र, श्रांग, गदा, धनुष तथा खड़ग हाथ में लिए हुए आई। श्री हरि की शक्ति वराही वराह का शरीर धारण करके आई और नृसिंह सिंह के समान शरीर पर धारण करके उनकी शक्ति की नारसिंही भी आई। उसकी गर्दन के झटकों से आकाश के तारे टूट पड़े। वे इस प्रकार देवराज इंद्र की शक्ति ऐन्द्री भी ऐरावत के उस पर सवार हो आई। तत्पश्चात इन देवियों से घिरे हुए भगवान शंकर ने चंडिका से कहा, मेरी प्रसन्नता के लिए तुम ही शीघ्र ही इन असुरों को मारो। इसके पश्चात देवी के शरीर में अत्यंत उग्र वाली और सैकड़ों गिदड़ियों के समान आवाज आने लगी। चंडिका शक्ति प्रकट हुई। उस अपराजिता देवी ने धूमिल जटा वाले भगवान शंकर जी से कहा, हे प्रभु, आप मेरी ओर से दूत बनकर शुंभ और निशुंभ के पास जाइए और उन्हें अत्यंत गर्वीले दैत्यों से कहिए तथा उनके अतिरिक्त और जो दैत्य वहाँ युद्ध के लिए उपस्थित हो उनसे भी कहिए, जो तुम्हें अपने जीवित रहने की इच्छा तो त्रिलोकी का राज इंद्र को दे दो। देवताओं को उनका योग्य भाग मिलना आरंभ हो जाए और तुम पाताल लोक लौट जाओ। किंतु यदि बल के गर्व से तुम्हारी लड़ने की इच्छा हो तो फिर आ जाओ, तुम्हारे मांस से मेरी योगिनियाँ तृप्त होगी। चूँकि उस देवी ने भगवान शंकर को दूत के कार्य में नियुक्त किया था, इसलिए वह संसार में शिवदूती के नाम से विख्यात हुई। भगवान शंकर ने देवी का संदेश पाकर उन दैत्यों के क्रोध का कोई आर पार न रहा और जिस स्थान पर देवी विराजमान थी वहां पहुंचे और जाने के लिए ही उन पर बाण और शक्तियों का वर्षा करने लगी। देवी ने उनके फेंके हुए बाण, शक्तियों, त्रिशूल और फरसों को अपने बाणों से काट डाला और काली देवी उस देवी के साथ आगे खड़ी होकर शत्रुओं को त्रिशूल से विदर्पण करने लगा और खंडवाग से कुचलने लगी। ब्राह्मणी जिस प्रकार दौड़ी थी उसी तरफ अपने कमंडल का जल छिड़क कर दैत्यों के वीर्य बल को नष्ट कर देती थी और इस प्रकार महेश्वरी त्रिशूल से, वैष्णवी चक्र से और अत्यंत कोप वाली कौमारी शक्ति द्वारा असुरों को मार रही थी और एक केंद्री के बाजू के प्रहार से सैकड़ों दैत्य रक्त की नदियां बहाते हुए पृथ्वी पर सो गए। वराही ने कितने ही राक्षसों को अपनी थूथन द्वारा मृत्यु के घाट उतार दिया। दाढ़ों के अग्रभाग से भी कितने राक्षसों को छाती को चीर डाला और चक्र की चपेट से कितनों को ही विदर्ण करके धरती पर डाल दिया। बड़े बड़े राक्षसों को नारसिंही अपने नखों से विदर्ण करके भक्षण कर दी और सिंह नाद से चारों दिशाओं को गुंजाती हुई रणभूमि में विचर कर रही थी। शिवदूती प्रचंड अट्टहास से कितने ही दैत्य भयभीत होकर पृथ्वी पर गिर पड़े और उन्हें गिरते ही वह उनको भक्षण कर गई। इस तरह क्रोध से भरे हुए मातृगणों द्वारा नाना प्रकार के उपायों के बड़े बड़े असुरों को मरते हुए देखकर राक्षसी सेना भाग खड़ी हुई और उनको इस प्रकार भागता देखकर रक्तबीज नामक महापराक्रमिक राक्षस क्रोध से भरकर युद्ध के लिए आगे बढ़ा। उसके शरीर से रक्त की बूंदें पृथ्वी पर जैसे ही गिरती थी, तुरंत वैसे ही शरीर वाला तथा वैसा ही बलवान दैत्य पृथ्वी से उत्पन्न हो जाता था। रक्तबीज गदा हाथ में लेकर इंद्री के साथ युद्ध करने लगा। जब इंद्री शक्ति ने अपने व्रज से उसको मारा तो घायल होने के कारण उसके शरीर से बहुत सारा रक्त बहने लगा और प्रत्येक बूंद से उसके समान ही बलवान तथा महापराक्रमी अनेक दैत्यों भयंकर रूप से प्रकट हो गए। वह उस सबके सब दैत्य के बीज के समान ही बलवान तेज वाले थे। वह भी भयंकर अस्त्र शस्त्र लेकर देवियों के साथ लड़ने लगे। जब इंद्री की वज्र प्रहार से उसके मस्तक पर चोट लगी और रक्त बहने लगा, उसमें से हजारों की पुरुषों उत्पन्न हो गए। वैष्णवी के चक्र और इंद्री ने गदा से रक्त बीज को चोट पहुंचाई और वैष्णवी के चक्र से घायल होने पर उसके शरीर से जो रक्त बहा उससे हजारों महाअसुर उत्पन्न हुए, जिनके द्वारा यह जगत व्याप्त हो गया। कौमारी ने शक्ति से, वराही के खड़ग से और माहेश्वरी ने त्रिशूल से उसको घायल कर दिया। इस प्रकार क्रोध से भरकर उस महादैत्य ने सब मातृ शक्तियों पर पृथक पृथक गदा से प्रहार किया और माताओं ने शक्ति तथा शूल इत्यादि से उसको बार बार घायल किया। उससे सैकड़ों महादैत्य उत्पन्न हुए और इस प्रकार रक्त बीज के रुधिर से उत्पन्न हुए असुरों ने संपूर्ण जगत को व्याप्त हो गया, जिससे देवताओं को भय हुआ। देवताओं को भयभीत देखकर चंडिका ने काली से कहा, हे चामुंडे, अपने मुख को बड़ा करो और मेरे शस्त्रघात से उत्पन्न हुए रक्त बिंदुओं तथा रक्त बिंदुओं से उत्पन्न हुए महाअसुरों को तुम इस मुख से भक्षण करती जाओ। इस प्रकार रक्त बिंदुओं से उत्पन्न महादैत्यों को भक्षण करती हुई रणभूमि में विचरो। इस प्रकार रक्त छीन होने से दैत्य नष्ट हो जाएगा। तुम्हारे भक्षण करने के कारण अन्य दैत्य नहीं मरेंगे। काली ने इस प्रकार कहकर चंडिका देवी के रक्त बीज अपने त्रिशूल से प्रहार किया और काली देवी ने अपने मुख से उसका रक्त ले लिया। तब उसने गदा से चंडिका पर प्रहार किया। प्रहार से चंडिका को तनिक भी नष्ट न हुआ, किंतु रक्त बीज के शरीर से बहुत सा रक्त बहने लगा। लेकिन उसके गिरने के साथ ही काली ने उसको अपने मुख में ले लिया। काली के मुख में उस रक्त से जो असुर उत्पन्न हुए उनको उसने भक्षण कर लिया और रक्त को पीती गई। तदंतर देवी ने रक्त बीज को जिसका खून काली ने पिया था, चंडिका ने उस दैत्य को ब्रजवान खड़क तथा ऋषि इत्यादि से मार डाला। हे राजन, अन्य अनेक प्रकार के शास्त्रों से मरा हुआ और खून से वंचित वह महादैत्य रक्त बीज पृथ्वी पर गिरा पड़ा। हे राजन, उसके गिरने से देवता अत्यंत प्रसन्न हुए और माताएं उन असुरों का रक्त पीने के पश्चात उद्यत होकर नृत्य करने लगी। इसी क्रम में नौवा अध्याय निशुंभ वध। राजा ने कहा, हे ऋषिराज, आपने रक्त बीज के वध से संबंध रखने वाला वृत्तांत मुझे सुनाए। अब मैं रक्त बीज के मरने के पश्चात क्रोध में भरे हुए शुंभ निशुंभ ने जो कर्म किया वह सुनना चाहता हूँ। महर्षि मेघा ने कहा, रक्त बीज के मारे जाने पर शुंभ और निशुंभ को बड़ा क्रोध आया और अपनी बहुत बड़ी सेना का इस प्रकार सर्वनाश होते देखकर निशुंभ देवी पर आक्रमण करने के लिए दौड़ा।
उसके साथ बहुत से बड़े बड़े असुर देवी को मारने के वास्ते दौड़े और महापराक्रमी शुंभ अपनी सेना सहित चंडिका को मारने के लिए बढ़ा। फिर शुंभ और निशुंभ का देवी से घोर युद्ध होने लगा और वह दोनों असुर इस प्रकार देवी पर बाण फेंकने जैसे मेघों से वर्षा हो रही है। उन दोनों के चलाए हुए बाणों को देवी ने अपने बाणों से काट डाला और अपने शस्त्रों की वर्षा से उन दोनों दैत्यों को चोट पहुंचाई। शुंभ ने तीक्ष्ण तलवार और चमकती हुई ढाल को लेकर देवी के सिंह पर आक्रमण किया। वह अपने वाहन को चोट पहुंचाई देखकर देवी ने अपने छुरप नामक ब्राह्मण से निशुंभ की तलवार और ढाल दोनों ही काट डाला। तलवार और ढाल कट जाने पर निशुंभ ने देवी पर शक्ति से प्रहार किया। देवी ने अपने चक्र से उसके दो टुकड़े कर दिए। फिर क्या था, दैत्य मारे क्रोध के जल भुन गया और उसने देवी को मारने के लिए उसकी ओर शूल फेंका, किंतु देवी ने अपने मुक्के से उसको चूर चूर कर डाला। फिर उसने देवी पर गदा से प्रहार किया। देवी ने त्रिशूल से गदा को भस्म कर दिया। इसके पश्चात वह फरसा हाथ में लेकर देवी और लपका। देवी ने अपने तीखे बाणों से उसे धरती पर सुला दिया। अपने पराक्रमी भाई निशुंभ के इस प्रकार से मरने पर शुंभ क्रोध में भरकर देवी को मारने के लिए दौड़ा था। वह रथ में बैठा हुआ उत्तम आयुधों से सुशोभित अपनी आठ बड़ी बड़ी भुजाओं से सारे आकाश को ढके हुए था। शुभ को आते देखकर देवी ने अपना शंख बजाया और धनुष को टंकोर का भी अत्यंत दुस्सह शब्द दिया। साथ ही अपने घंटे के शब्द से जो संपूर्ण दैत्य सेना के तेज को नष्ट करने वाला था, संपूर्ण दिशाओं में व्याप्त कर दिया। इसके पश्चात देवी ने सिंह से अपनी दहाड़ से, जिसे सुन बड़े बड़े बलवानों नाम मद चूर चूर हो जाता था, आकाश, पृथ्वी और सभी दसों दिशाओं को पूरित कर दिया। फिर आकाश में उछलन काली ने अपने दांतों तथा हाथों को पृथ्वी पर पटका। उसके ऐसा करने से ऐसा शब्द हुआ जिससे कि अपने के सारे शब्द शांत हो गए। इसके पश्चात शिवदूती ने असुरों के लिए भय उत्पन्न करने वाला अट्टहास किया, जिसे सुनकर दैत्य थर्रा उठे और शुभ को बड़ा क्रोध हुआ। फिर अंबिका ने उसे दुष्ट खड़ा रह खड़ा रह कहा तो आकाश से सभी देवता जय हो जय हो बोल उठे। शंभु ने वहां आकर ज्वालाओं से युक्त एक अत्यंत भयंकर शक्ति छोड़ी, जिसे आते देखकर देवी ने अपनी महोलका नामक शक्ति से काट डाला। हे राजन, फिर शुंभ के निसिंहनाद से तीनों लोक व्याप्त हो गए और उसी प्रतिध्वनि से एक ऐसा घोर शब्द हुआ जिससे इससे पहले के शब्द शब्दों को जीत लिया। कुछ के बड़े छोटे बाणों को देवी और देवी के छोड़े बाणों को शुंभ ने अपने बाणों से काट सैकड़ों और हजारों टुकड़ों में परिवर्तित कर दिया। इसके पश्चात जब चंडिका ने क्रोध से भरकर शुंभ को त्रिशूल से मारा तो वह मूर्छित होकर पृथ्वी पर गिर पड़ा। जब उसकी मूर्छा दूर हुई तो वह धनुष लेकर आया और अपने बाणों से देवी काली तथा सिंह को घायल कर दिया। फिर उस राक्षस दस हजार भुजाएं धारण करके चक्रादि आयुधों से देवी को आच्छादित किया। तब भगवती दुर्गा ने कुपित होकर अपने बाणों से उनके चक्रों तथा बाणों को काट डाला। यह देखकर निशुंभ हाथ में गदा लेकर चंडिका को मारने के लिए दौड़ा। उसके आते ही देवी ने तीक्ष्ण धार वाले खड़ग से उसकी गदा को काट डाला। उसने फिर त्रिशूल हाथ में ले लिया। देवताओं को दुखी करने वाले निशुंभ त्रिशूल हाथ में लिए हुए आता देखकर चंडिका ने अपने शूल से उसकी छाती पर प्रहार किया और उसकी छाती को चीर डाला। शूल विदीर्ण हो जाने पर उसकी छाती में एक ऐसा ही महापराक्रमिक दैत्य ठहर जा ठहर जा कहता हुआ निकला। उसको देखकर देवी ने बड़े बड़े जोर से ठहाका लगाया। अभी वह निकलने भी नहीं पाया था कि उसका सिर अपनी तलवार से काट डाला। सिर के कटने के साथ ही पृथ्वी पर गिरा पड़ा। तदंतर सिंह दहाड़ दहाड़ कर असुरों का भक्षण करने लगा और काले शिव दूती भी राक्षसों को रक्त पीने लगी। कौमारी की शक्ति से कितने ही महादैत्य नष्ट हो गए। ब्रह्मा जी के कमंडल के जल से कितने असुर को समाप्त हो गए। कई दैत्य महेश्वरी ने के त्रिशूल से विदीर्पण होकर पृथ्वी पर गिर पड़े और बारही के प्रहारों से छिन्न भिन्न होकर धराशायी हो गए। वैष्णवी ने भी अपने चक्र से बड़े बड़े महापराक्रमियों का कचमुर निकालकर उन्हें यमलोक भेज दिया और इंद्री से कितने भी महाबली राक्षस टुकड़े टुकड़े हो गए। कई दैत्य मारे गए, कई भाग गए, कितने ही काले शिवदूती और सिंह ने भक्षण कर लिया। तो भक्तगण, ये थी Durga saptshati Patha का आठवां और नौवां अध्याय। आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। कथा सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद। नमस्कार, जय माता दी।